एनएससीजीएस के लिए जेई एडवांस के क्वेश्चंस करें क्या, and sir how to manage school versus IOQGS going to class eight, ठीक है यार देखो मैं तो तुम्हें बहुत सिंपल चीज बोलता हूँ, जेई एडवांस करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है IJSO के लिए, जेई एडवांस लेवल नहीं जाना है, ठीक है। आपको फिर से बता रहा हूं मैं, अगर आप मेरे साथ प्लस पे पढ़ रहे हो ना, जो बच्चा प्लस पे पढ़ रहा है वो जीरो डाउट्स रखना, मैं सारी चीजें अपने आप करा दूंगा, मैं अपने आप उस लेवल तक तुम्हें लेके जाऊंगा, तुम्हें कहीं भी और इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। जो बच्चा प्लस पे नहीं पढ़ रहा, अब मैं क्या करूं सर, आप जो है एचसीवी लेवल इलेवन ट्वेल्थ जो है वो करो। इसके अलावा आप कोई कोचिंग का डीएलपी उठाना चाह रहे हो तो कोचिंग का डीएलपी उठा लो, उस डीएलपी मटेरियल से, डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम वाले मटेरियल से आप कर सकते हो, बहुत सारी कोचिंग से उनका उठा लो। प्लस पे पढ़ रहे हो तो मैं सारी चीजें तुम्हारी जो है देख लूंगा, तुम्हारी पूरी हेल्प कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट, है ना। एनएससीजीएस की टेस्ट फ्रीक्वेंसी क्या रखें, हर कोई सा भी exam अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो, कोई सा भी exam एक्स वाई जेड, ठीक है, कोई सा भी exam आप प्रिपेयर कर रहे हो, ये जो है 21 डेज इससे ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है। कहीं कहीं 21 डेज में टेस्टिंग होती है, कहीं कहीं 14 डेज में टेस्टिंग होती है, दोनों ही सही है। बट अगर 14 डेज 14 डेज पूरे साल ही लेते रहे तो एक बार थोड़ा बच्चा जो है उसका बहुत ज्यादा टेस्ट का जो है उसके ऊपर वो आ जाता है कि सर पूरे साल में जो है 30 टेस्ट ले लिए, 25 टेस्ट ले लिए, थोड़े ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है। हम जनरली 21 डेज भी रखते हैं, 14 डेज भी रखते हैं कभी कभार, तो आप मेरे कोर्सेज में देखोगे इतना जो है टेस्टिंग फ्रीक्वेंसी होना ही चाहिए। हर हफ्ते भी टेस्ट नहीं लिया जाता है और ऐसा भी नहीं होता है कि भैया एक महीने तक टेस्ट ही नहीं लिया, ठीक है। इनमें से कोई सा भी ऑप्शन जो है ओके है, चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है।